अब तक आपने जितने भी MIYSR अपडेट देखे न वो सारे अनोफिसियल थे लेकिन यहाँ पर ओफिसियल अपडेट आ चुका है हमारे MIYSR का जो के Inferno Edition है और यहाँ पर बहुत कुछ आपको नई चीजे देखने को मिलती है जो कि आपको बहुत जादा ही पसंद आने वाल और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करेगा और में दोनों चैनल को कर लें सब्सक्राइब क्योंकि आज कर रोम्स के अपडेट बहुत जादा आ रहे हैं और दोनों चैनल पर मैं वीडियो दे रहा हूं तो मिस्स मत करना यहां पर आप देखो कि Unlocking Animation काफी स्मूर्ली यहां पर सो करता है और काफी अच्छा देखने में भी यहां पर लगता है जो कि बाके दर जितनी में Unlocking Animation आज तक आपने देखेना है उनसे तो बिल्कुल ही यह अलग सा फील देता है जो कि काफी पर्फेक्ट मुझे लगा और यह दोनों options सबसे पहले मैंने यहां पर Mi 11X के VN Edition में सो किया था जो कि यहां पर भी आपको देखनी को मिल रहा है तो इस तरीके से यह चीज़ा आप यहां पर कुछ इस तरीके से कस्टमाइज कर रखा है और यहां पर folder के अंदर का animation और color अगरे भी आप देखें तो थ जैसे ठीक से आपको पता नहीं चल पा रहा तो चले मैं wallpaper चेंज कर लेता हूं तो यहां पर आप देखें तो मैंने wallpaper चेंज कर लिया और यहां पर आपको different look नजल आ रहा होगा जो कि पहले black black देखनी को मिल रहा था तो यह भी आपको नया look देखनी को मिलता है जो कि मुझे काफी अच्छा लगा वहीं पर विजट सपोर्ट की बात करें तो आपको यहां पर विजट सपोर्ट बिल्कुल ही चाहिना रहा देखनी को मिलता है latest जो कि recommendation category discovery और जो भी आप विजट परचेच करोगे उसका list यहां पर मिलेगा बट यहां पर भाई advantage यह है कि आपको purchase करने के ज़रुवत ही नहीं परेगी क्योंकि यहां पर जितने भी paid आपको विजट मिलते हैं वो सब कुछ इस roam के अंदर unlocked मिलता है यानि आप किसी को भी buy करके apply कर सकते हो जैसे कि मैंने यहां पर वेदर के लिए नया icon लगा रखा है यहां पर camera के लिए अलग icon लगा रखा है ज जो कि काफी अच्छे तरीकी से काम करता है पलस यहां पर आपका notification area जो कि बिल्कुली different look में नजर आ रहा है और इसे आप जैसा चाहो जैसा change कर सकते हो और यहां पर कुछ application के आपको shortcut मिल जाते हैं जो कि directly यहां से click करके आप उसे on भी कर सकते हो तो यह भी आपको यहां पर करने के बाद आपको जो भी application ज्यादा यूज करते हो उसका यहां पर shortcut बना सकते हो और बाद में यूज कर पा गए और यह iPhone वाला look है जिसमें आप कई सारे और भी बदलाओ ला सकते हो जैसे बहुत सारे unique share difference से आपको यहां पर look देखनी को मिलेंगे जो कि मैं आपके साथ share करने वाला हूँ इसलिए last तक जरूर वाच करना और यहां पर साथ से पहले हम आते हैं इसके about के ऊपर जहां पर यह लुक आपने पहले भी देख रखा है इसरा के तरफ से जो कि यहां पर भी आपको दिखाई देता है बाकि यहां पर maintainer का आपको नाम देखनी को मिल जाए special features में वही सारे common option आपको यहां पर देखनी को मिल जाएंगे जो कि working है और यहां पर अगर double floating window के अगर हम बात करते हैं तो यहां पर एक ही काम करता है क्योंकि यह हमारा MIY 13 पे run कर रहा है double status बार आपको यहां पर देखनी को मिल जाता है और यहां पर emoji भी लगा हुआ है तो इस तरीकी से इसका भी आप benefit ले सकते हो बाकि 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 और आने के बार additional setting जहां पर आपको memory extension और बाकि अदर common options देखनी को मिलेंगे bad tick के अंदर यहां पर अगर slide करते हैं तो health वाला look आपको देखनी को मिलता है tab वाला बट यह clickable नहीं है another face unlock वगएर आपको working मिलेगा और home screen के अंदर बहुत कुछ नया देखनी को आपको मिलता है जैसे कि यहां पर आपको ISO summary वगएर का option मिल जाता है यहां पर neighbor वगएर का option मिल जाएगा folder के अंदर effects वगएरा नए animations वगएरा यहां पर always clock वगएर का option आपको मिलते है row and column मिल जाता है Google का जो monet search बार है उसे आप अलग-लग change कर सकते हो यहां पर अलग सा style आपको मिल जाएगा folders related doc का option और effect आपको यहां पर मिलता है वसे कि blur आप यहां पर reduce वगएर कर सकते हो opacity वगएर को भी old यहां पर आप चाओ तो widgets ला सकते हो यहां पर blur का option आपको देखनी को मिलेगा outline का option है आइकन का option आपको यहां पर मिल जाता है बाकि यहां पर restart का और इधर in करने के बाद iPhone का look डाल सकते हो उसके tap कुछ छोटा और बढ़ा कर सकते हो और सासे अनिमेशन भी control कर सकते हो plus मैं यहां पर आपको देखनी को मिलता है background में blur चाहिए या नहीं कुछ कुछ चीजों का आपको show and hide करना या नहीं और clean का button भी और यहां पर आपको show panel का option मिलता है जो कि यहां पर recent पे था ना अकर मैं इसे off कर देता हूँ यहां पर आपको कोई भी panel देखनी को नहीं मिलता shortcut का लेकिन जैसी मैं यहां पर on करूंगा बहुत सारे option आ जाते हैं और color change करने का option आपको देखनी को मिलता है तो यह मुझे काफी अच्छा लगा और different सा भी Another notification बिल्कुल ही simple और same देखनी को मिलता है जिसमें जादा change नहीं किया गया लेकिन चाइनावल यहां पर group notification मिलेगा क्योंकि चाइना रोम का ही बोडिफाइड वर्जन है अनदर यहां पर display के अंदर आपको देखनी को मिलता है anti flicker refresh rate और जहां पर आपको देखनी को मिलता है 6120 यहां पर full resolution का भी एक option है जो कि किसी काम कर नहीं होने वाला तो इसे आप ignore करना अनदर यहां पर आता है always on जहां पर आपका limitation unlock मिलेगा और बाकी यहां पर सब कुछ similar रहता है wallpaper भी same to same है अब direct आते हैं हम इसके extract customization के उपर जो कि यह look आपको देखा हुआ लग रहा है बट इसमें कई सरे look change करने का option मिलते हैं तो सबसे play start करते हैं power menu से जहां पर आपको monet य या फिर scarlet और कैसा look चाहिए वो चीज़ आप कर सकते हो मिशलेन इसके अंदर theme का server आप change कर सकते हो यहां पर box वगरा change करने का option आपको मिल जाता है don't play sound on unmute का option मिल जाएगा secure mood का option मिलता है lock का refresh rate वगडर इस्ट्राडी और यहां पर unlocking पर वगरा चाहिए या नहीं वो option आपको देखनी को मिल जाएगा status bar mode आपको देखनी को मिलेंगे जो कि मैंने यह वाला यूज कर रखा है बाकि यहां पर adjustment वगरा भी आप कर सकते हो और यहां पर देखो कि आपको logo style देखनी को मिल रहा है तो जो कि यह है ना इसे आप change कर सकते हो यहां पर आपको 4G का 5G का जहां पर मैंने यहां पर यह सारे player वगरा लगा रहे हैं वह सारे चीज़ आप यहां से control कर सकते हो और अगर 100 नहीं होता तो apply button का आप यूज कर सकते हो old control center जैसे कि miy13 वाला या twitter वाला control center यूज करोगे तो वहां पर जो बरवर details होते हैं total 8 आप यूज कर सकते हो उनके जो आप control कर सकते हो कम या ज्यादा कर सकते हो जैसे कि यह रहा अगर मैं यहां पर only on 4 करता हूं तो total यहां पर इस तरीकी से देखनी को मिल जागा इसके color और changing भी कर सकते हो टेक्स्ट पगे रहा के अंदर जो कि आप देख पा रहे हो तो इस तरीकी से यह चीज आपको यहां प आप control कर सकते हो अनदर आता है main menu जहां पर आप देखो इस तरीकी से आपको look देखनी को मिलता है जो कि था different है बाकी से और यहां पर बहुत सारे options आपको यहां पर दिखाई देते हैं साथ साथ अगर हम यहां पर आते हैं तो आपको monitor app icon मिल जाता है जो कि यह मैंने पहले भ देता है तभी black हो गया है बाकी यहां पर वाइफाई बगरा और नेटवक बगरा के icon को change कर सकते हो और यह system का monitor effect है और मुझे actually में monitor अच्छा लगता है इस type का जो कि हमें MIUI पे मिलता है लेकिन जब भी आप change करोगे थोड़ा सा time देना पड़ेगा तो यहां पर apply हो चुका है back आने के बाद अब यहां पर आप देखो यह थोड़ा different look आपको देखनी को मिलेगा पूरा पूरा यहां पर setting के अंदर तो यहां पर minute वाला यहां पर feel आ जाता है जो कि मुझे पसंद आया वापस यहां पर ing करते हैं तो look change हो चुका है main पर आते हैं तो यहां पर different look देखनी को मिलता है बाकी यहां पर आप अलगलग style भी change कर सकते हो अपने control center के लिए बाकी यहां पर other चीज़े show and hide भी कर सकते हो तो देख से तो तो different look में आ चुका है इसमें बाकी जो आपको square shape में देखनी को मिलने वगर नहीं चाहिए तो उसे भी आप other option से use में ला सकते यह change कर सकते हो जैसे कि यहां पर 아पको card view देखनी को मिल जाता है यहां पर summary वगरा देखनी को में चाहिए Google header बगरा देखनी को मिलता है तो बहुत सारे motivation आपको यहाँ पर मिलते हैं और काफी अच्छे look में भी नजर आते हैं तो अगर आप इसे try करना चाहते हो तो use कर सकते हो लेकिन उससे पहले हम नजर डालते हैं इसके battery performance के उपर की कैसा हमें देखनी को मिलते हैं और साथ-साथ customization वगया तो मैंने so कर दिया तो डायक्ट आते हैं टेस्टिंग result के उपर तो यह है हमारा Geekbench जो की औरोल काफी अच्छा देखनी को मिल जाता है अंटू टू स्कोर भी काफी अच्छा खासा दिखाई देता है और 100 पे डालने के बाद आपको यहाँ पे CPU ट्रोटल जो की एक लग नवा सीजा देखनी को मिलता है और मिनुम एक लग पैसट हजार और उपर एक वाइट लाइन आपको दिखाई देला हो ना यह बैटरी का लाइनिंग है जो कि इसमें भी आपको देखनी को मिलता है जो कि आपने मैक्सिम कस्टम रोम में देखा होगा अनदर यहाँ पर भाई मैंने गेम टरो में डाला तो ज़्यादा इंप्रूमें डेखनी को नहीं मिला अनदर सेटेप का यह लोगो था और स्टेंट बाई बैटरी ड्रॉप जो कि 56 के बाद यहाँ पे 54 आता है L1 का सपोर्ट आपको यहाँ पर मिलेगा और डॉल भी यहाँ पर हमारा काम करता है तो साउंड इफेक्ट का फुल बेनिफिट आप ले पाऊगे और यह तो लुक मैंने आपको सो कर ही दिया और कंट्रोल सेंटर जैसे कि आप यहाँ पर देख पारे हो मैंने मोडिफाइड किया था तो स्क्रीन सुट लिया था तो जैसा भी आपको लुक चाहिए कंट्रोल सेंटर का वह आप यहाँ पर सेट कर पाऊगे वह Google का Photo Storage आ जाएगा जो कि यहाँ पर आपको सो हो रहा है बाकि मैंने Camera वगए रचेक किया तो Camera भी हमारा काम कर रहा है और Camera में मुझे कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिला रही बात यहाँ पर Recommendation तो हाँ भाई मैं इसे Recommendate कर सकता हूँ और जो recently SR Update आये थे उनमें यह सब चीज यहाँ पर fix हो चुका है तो आप यहाँ पर Banking के App को भी यूज कर पाऊगे यानि और रहल हर जगह से यहाँ पर आपको Plus Point देखनी को मिलता है जिसके वैसे आप इसे असानी से यूज कर सकते हो आई होप कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो लाइक करना चैनल पर नहीं है तो प्लीज सस्क्राइब मैं मिलता हूँ नेक्ट टुडियो में थांक्स वॉचिंग